नमस्कार दोस्तों मैं राहुल मिश्रा स्वरी मैं उज्वल सिंग और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल माई पार्चाला एंड पार्चाला रेलवेग जांत में जैसा कि आप देख रहे हैं आपके स्क्रीन के सामने आज की करेंट अफेर का एक कोश्चन है ताइम्स हेयर एजुकेशन जिसको शॉर्ट फॉर्म में टी एच ई बोलते हैं वर्ड उनिशिटी रैंकिंग दोजार एक किस अंस्तान ने टॉप किया है और आपके पास जो आप्चेन है वो है स्टैंटफोर्ड उनिशिटी, उनिशिटी आफ ऑक्सफोर्ड, उनिशिटी आफ कांब्रीज और हावर्ड उनिशिटी इस कोश्चन के डिटेल में पहुचने से पहले हम चलेंगे आज की ताजा खबरों पे और आज जो हमारा ताजा खफ़र है उसके पहले स्क्रीन पे पहुचते हैं और हम यहां से लेते हैं हमारी आज की पहली ख़़र आपकी जो गन होती है AK-47 उससे रिलेटेड है एक डिल साइन होई है भारत और रसिया के बीच में हमारे रक्षा मंतरी राजना सिंग तीन दिवसी दवरे पे रूश में गयते हैं वहां पे एक डिल फाइनलाइज होई है और डिल क्या फाइनलाइज होई है AK-47 यह हमारी जो राइफल है इसका एक अपग्रेटेड और यह कितना बनाया जाना है 7,70,000 AK-203 बनाई जानी है जो कि हमारे भारत में इसका विनमार होगा यह जो साओदा और यह जो डिल साइन किया है हमारे रक्षा मंतरी ने तीन दिवसी दवरे में रूश के साथ यह एक बड़ी चीज और बड़ी कामियाबी है भारत के लिए तो आज के दिन का दूसरा न्यूज है वो न्यूज है दे वर्ड यूनिशिटी रैंकेंग है 2021 की यह रिलीज की गई है जो कि हमारा पहला कोश्चन था और उसके जवाब डोड़ने की कोशिश करेंगे एक रैंकिंग निकाली गई है रैंकिंग में में बात आती है कि भारत कि सिर्फ और सिर्फ दो university का नाम आया है एक नाम आया है जो है आपका institute of science और एक दूसरा है Indian institute technology ropal एक है आपकी IISC bangalore वाली और दूसरी है ropal वाली जो है और इनको ranking कैसे मिली है IISC bangalore को 301 मिली है क्या मिली है 301 ranking मिली है और 351 मिली है IIT ropal को ये हमारी जो दो university है इनको जगह मिली है top 400 में बात आती है top किस ने किया है top किया है ब्रिटेन की Oxford university ने Oxford university पे दूसरे नमबर पे कौन रही है Stanford university रही है और तीसरे नमबर पे Harvard university रही है चीन की एक मात्र युनिवर्सिटी सिंग हुआ university को 20 वे रहा पे जगह मिली हुई है तो ये रही है जो निकाली आती है ब्रिटेन की times here education टी एची निकालती है क्या निकालती है ब्रिटेन की times here education निकालती है इसको short form में टी एची बोलते है तो एक question जो हमने start में लिया था उसका जवाब ये पूछा गया था कि टॉप किस ने किया है टॉप किया है Oxford University ये पहले नमबर पर आई है और आज के दिन का अगला current affair अगला news देखेंगे और ये बात आती है as gopahkumar की as gopahkumar की इस related news किया है इस related एक news ये है कि एक gold medal इनों ने हासिल किया है ये gold medal क्या है Indian Institute of Architect IIA इसको बोलते हैं short form में Indian Institute of Architect ये क्या करती है वस्तुकला के field में वस्तुकला के field में जो कोई भी क्रिस्ट योगदान देता है उसको ये prize दिया जाता और ये prize मिला है S. Goppa Kumar को और ये क्यों मिला है तोकि इन्होंने बहुत सारी वस्तुकला वस्तुकला बोले तो buildings बहुत सारी बनाई हुई है SDFC की building कोची में इन्होंने बनाई है केरल हिस्ट्री म्यूजियम को इन्होंने बनाया है जो की कोची में है KSIR City Bus Station इन्होंने तिरु अनन्दपुरम वाली बनाई हुई है तो इनके उतकिस्ट कामों के लिए Institute of Architect ये वस्तुकला के field में ये price जो है organize करती है गोपा कुमार को मिला है किसलिए SDFC building बनाने के लिए केरल हिस्ट्री म्यूजियम बनाने के लिए KSIRTC Bus Station बनाने के लिए और IIA का जो को मुख्याला है वो मुख्याला है आपका मुंबई में आज के अगले न्यूज की तरफ बढ़ते हैं और अगला न्यूज है उसा पाड़े को लेके उसा पाड़े को लेके सबसे बड़ा न्यूज क्या है एक short form है BICAS क्या बहुते है BICAS B.C.A.S. BICAS इसका full form क्या है Bureau of Civil Aviation Security क्या है Bureau of Civil Aviation Security अब यहां पर एक चीज समझे कि इनको महान इदेशक के रूप में न्यूज किया गया है इसके पहले राकेश अस्थाना B.C.A.S. के प्रभार समाला करते थे लेकिन अब उन्हें यहां से B.C.A.S. के महान इदेशक के रूप में स्विच कर दिया गया है अब जो है आपके B.C.A.S. की जो महान इदेशक वो कौन है उसा पाड़े है उसा पाड़े वर्तमान में अभी जब तक यह समाल नहीं है तब तक नाधरिक उट्यन मंत्राले में सहीं उत्त सचिव है यहां से इनका ट्रांसफर होके जो है महान इदेशक का दिया गया है किसका B.C.A.S. का दिया गया है और यह पहली मैला और तीसरी आईए सदिकारी बनी है इस पोस्ट पे पहुचने वाली आईए सदिकारी अब तक इनके अलामा दो और पहुचे हुए यह तीसरी रहिया और पहली महिला है इसी वज़े से यह न्यूज आपकी खास न्यूज है और विकास की अस्तापना कब हुई थी विकास की अस्तापना 1978 में हुई थी कौन सी समित की वज़े से हुई थी पांडे समित की वज़े से हुई थी तो जो आपको याद रखना है वो याद रखना है पांडे समित की सिपारिश पे विकास की अस्तापना हुई थी कब हुई और तीसरी I.S. है और विकास का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है यह है Bureau of Civil Aviation Securities का फुल फॉर्म है इसके बाद हम अगले न्यूज के तरफ बढ़ते हैं आज का हमारा अगला न्यूज है तमिल नाडू तमिल नाडू में एक खास बात यह हुई है द्यान से यहां पर देखिएगा एक मैला है और बड़ी बात है आपने ज़्यादातर समय देखा है ambulance चलाते हुए ambulance चलाने वाली जो भी लोग होते है ज़्यादातर cases में आपको फूरसी देखने हों को मिलेंगे तो तमिल नाडू ने क्या किया है पहली यहां पर एक काम किया गया है 125 क्रोड रुपए के लागस से 500 नई ambulance राज्य को समर्पित की गई है तो इस न्यूज में खास न्यूज क्या है कि तमिल नाडू ने पहली बार वहां की सरकार ने वहां के मुक्यमंत्री ने यह step लिया है कि हम किसी महिला को ambulance का driver बनाएंगे और यह स्रे किसको जाता है यह सरे M.Vira Lakshmi को जाता है अब एक चीज और खास करके ध्यान देने वाली बात है ध्यान देने वाली बात क्या है कि 125 क्रोड की लागस से 500 ambulance जो है समर्पित किया गया है तमिल नाडू सरकार ने समर्पित किया है लोगों के लिए और यह तमिल नाडू के खेल है यह खेल आपको याद रखना पड़ेगा जो टीम है वो N.T.P.C. वेल्योर की है यह जीता है तमिल नाडू जो है विंस IIMA IIMA है क्या? IIMA Indian Management Association द्वारा और्गनाईज होती है उर्जा मंतराला के तहत्र केंद्रिय सारवजनिक उपक्रम N.T.P.C. Limited की टीम ने All India Management Association चालक के राश्टी परबंदन खेल ध्यान रखेगा Indian Management Association चालक के राश्टी परबंदन खेल 2020 यह जीता है किसने जीता है? N.T.P.C. Limited ने जीता हुआ है N.T.P.C. Limited ने जीत लिया है अब आपको यह पता होना चीए थोड़ा सा यह खेल के भी सेम है कि यह जो Indian Management Association चालक के राश्टी परबंदन खेल यह है क्या? यह किस तरीके से और इसमें कितने सारी लोगों ने पार्टिसिपेट किया है तो इसमें 112 संगटनों की टीमों ने पार्टिसिपेट किया है इसका उद्दे से क्या है? जो अलग-अलग उद्द्योगे के जो भागीदार आते हैं इसमें जो उसके कारेपालक होते हैं जो डारेक्टर्स होते हैं इस संगटन को इससे क्या है? उससे क्या संगठन को चलाते हैं उसमें क्या जडिलता है उन जडिलताओ को वो सेयर करते हैं उससे लोगों को मदद मिलती है कि अलग अलग तरीके के संगठन कैसे चलाया जा सकते हैं तो इन सभी में बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया है उन लोगों ने ये बता प्रॉपर तरीके से रन किया है और उसके चैलेंजेज को लोगों के साथ शेयर किया है और उस चैलेंज जो शेयर हुए है उस चैलेंजेज में यह पाया गया कि एंटी पीसी लिमिटेड ने अपनी टीम को सही तरीके से और्गनाईज किया है सही तरीके से लीड किया है विनर तभी एनाउंस होता है जब उसने कुछ इक्स्टारणरी काम कर रखा हो ठीक है इसके बाद आज के न्यूज में अगले न्यूज की तरफ चलेंगे लागया है ऑफिसियल लेंगवेज इंट्रॉडक्शन अब जम्मु एन कश्मीर ऑफिसियल लेंगवेज बिल 2020 और यह संसद में अप्रूव हो गया है संसद में जो यह राजा भार जम्मु कश्मीर राजभाशा विदेग 2020 यह प्रस्ताव मंत्रि मंदल द्वारा भासा नहीं थी पर अब यह आधिकारिक भासा हो गई है अब यह जम्मु कश्मीर की आधिकारिक भासा है कश्मीरी जो है 53 जो आबादी है उसकी मात्रि भासा है जो वहां पे रहते हैं लोग उसमें कश्मीरी जो हमारी लेंगवेज है वो 53 लोग ऐसे हैं जो कश्मीरी बोल जाती है डोगरी गोजरी और पहाडी तीन और भासा है बोली जाती है लेकिन अपके बाद आपको क्या याद रखना होगा कि ये जो बिल 2020 वाला जम्मु कस्मीर राजबासा विदेयक पारित किया गया है इसमें उर्दू बोली जा सकती है कस्मीरी के अलावा डोगरी हिंदी और अंग्रेजी हिंदी अंग्रेजी आपको याद रहेगा दो और याद रखना है उर्दू कैसे याद रख सकते हो क्योंकि वहां पर जादा पर लोग मुश् üz scrape है तो उर्दू बोलते होंगे कस्मीर है तो याद रखना है आपको डोगरी कैसे याद र Licht आद को वाले हो प 30% लोग रहते हैं और वहां के लोग मुशलमान जादातर हैं तो उर्दू भी वहां पे बोली जाती ये भी आजिकारी बासा हो गई है डोगरी एक अलग से नाम आपको याद रखना है क्या याद रखना है डोगरी एक अलग से नाम याद रखना है इसके बाद हम आज के अगले यूज की तरफ चलेंगे रसिया कमिस to policy of no arms ये basically मैं आपको समझा देता हूँ है क्या हिंदुस्तान का जो है और रशिया का बड़ा अच्छा relation है और राजना सिंग तीन दिन के दोरे पे वहाँ पे गये थे तो रशिया ने promise किया है रशिया ने commit किया है कि no arms deal वो पाकिस्तान को किसी भी तरीके का arm supply नहीं करेगा किसी भी तरीके का arm supply नहीं किया यह क्या है यह भारत और रशिया के बीच मे उसका और राजना सिंग जी के दौरे का भी असर है और इसे हम एक तरीके से एज़ पे जाएंगे हम भारत वासी जो है अगर पाकिस्तान को आहम सप्लाई नहीं होगा तो कही न कहीं हम एज़ पे जाएंगे तो आज के न्योज में ये खास बात है और यहाँ पे यहाँ पे एक चीज और समझना है कि रक्षा मंतरी राजना सिंग जो है रूस के तिन दिवसी दौरे पे थे क्यों कि संगाई सहयोग संगठन वहाँ पे आयोजित S.C.O. बोलते है इसको संगाई सहयोग संगठन यह वहाँ पे आयोजित हो रही थी और यह जो है यह जो हमारा विश्व युद्ध हुआ था ठीक है उसकी याद में होती है उसकी जीत की याद में है और 75 वी वर्सगाट के उपलग में यह आयोजित किया गया था संगाई सहयोग संगठन वहाँ पे गये हुए थे तो रक्षा मंतरी जी रूष की तीन दिवसी आत्रा पे गये थे और वहाँ पे उन्होंने यह जो चीज है रूष के साथ समझाया बुजाया महराया बुजाया और यह डील साइन करवा लिया कि साहब पाकिस्तान के साथ कोई आम सप्लाइड नहीं होगा कौन नहीं करेगा भारत नहीं रशिया किसी भी तरीके का आम सप्लाइड नहीं करेगा यह डील साइन हुआ है इसके बाद अगले न्यूज की तरफ बढ़ेंगे हम और अगला न्यूज क्या है पी इन्यान पी इन्यान क्या है भारतिय ग्रैंड मास्टर है ग्रैंड मास्टर बेसिकली चेस के लिए इस्तेमाल किया जाता है और भी टूनामेंट के लिए लेकिन यहां पर हम बात करने माले चेस्ट टूर्णमेंट के लिए और चेस्ट टूर्णमेंट जो हो रहा था उसमें 9 में से 7.5 स्कोर करके इन्होंने क्या किया है इन्होंने जीत लिया है online chess tournament जीत लिया है यह 48-वा annual world open online chess tournament था कौन सा था 48-वा annual world open online chess tournament याद रहेगा 48-वा annual world open online chess tournament था जिसको जीत लिया है उन्होंने जिसमें से जो fight हुई है जो game हुआ था 9 game में से 6 जीते हैं वो 3 हा रहे हैं और यह 16 देशों के कुल 120 खिराडियों ने इस chess tournament में participate किया था इस खिताब को जीतने के लिए उन्होंने हराया किसको है जार्जिया के grand master बाडूर बाडूर जो बुवा को उन्होंने हराया है और यहीं के Sam Vivian को हराया हुआ है इसके अलावा सहिवतराज अमेरिका के सरगेई Airenberg को हराया हुआ है और यूक्रेइन के नेजेक इलिया को हराया हुआ है यह कुछ नाम है जो सबसे ज़्याद आपको याद रटना है जार्जिया के grand master बाडूर जो बुवा को Sam Sivian को और सरसेई Airenberg को और यूक्रेइन के नेजेक इलिया को हराके इन्होंने ये चीज जीती हुई है इसमें जो पार्टिसिपेट किया है 120 खिलाडियों में से 30 से जादा खिलाडी grand master रहे है 30 से खिलाडी जादा खिलाडी grand master रहे है आप लोग को नीचे comment section में लिखके ये बताना है कि हम किसी भी खिलाडी को खिताब मिल जाता है कि हमको grand master बोहने लगते comment section में लिखके बताईएगा इसके बाद आज के अगले नीच की तरफ चलेंगे हैधराबाद internal airport की बात करेंगे ये इसने जीता है हैधराबाद international airport ने जीता हुआ है कौन सा जीता हुआ है CIGBC national energy leader award CIIGBC national energy leader award और excellence energy efficient unit पुरसकार प्रदान किया गया है क्या किया क्या है national energy leader national energy leader और excellence energy efficient unit इसका पुरसकार प्रदान किया गया है इसके अलावा राष्टी इस पात निगम लिमिटेड विशाखा पत्तनम इनको जो steel plant है ये इसको राष्टी पुरसकार CIIGB का excellent energy efficient unit का खिताब दिया गया है भारती उद्योग परिशंग CII CII का फुल फॉर्म क्या है भारती उद्योग परिशंग और गोद्रेज green business center गोद्रेज green business center G for Godres, B for business, C for center और बीच में green गुसा हुआ है गोद्रेज green business center ये इसका फुल फॉर्म है भारती उद्योग परिशंग CII का हिंदी में फॉल फॉर्म है ये जो है ये सारा का सारा जो ये चीज है और नाइज करती है ये उर्दा दक्षिता के शेत्र में जिनोंने महत्तपुर काम कर रखा है उनके नवीन प्रयाशों के लिए इसके मोटिवेट करने के लिए ये पुरशकार आजीत करती है और ये पुरशकार जीता कितने है जीता है राजियुगादी अंतरास्टी हवाई अड्डे ने और इसके बाद हम चलेंगे फटाफट न्यूस में सौधी अरभिया सौधी अरभ ये ने क्या काम किया न्यूस फटाफट में इसनों ने ऐलाओ किया है कि इनके उपर जो आस्मान आता है जब भी किसी एरोप्लेन को एक जगे से दूसरी तरह जाना होता है तो देश का परमिशन चाहिए होता है सौधी अरभ ने क्या किया है विमान पहुची थी UAE तक किसकी इस्राइल से पूछा जा सकता है कि UAE में सबसे पहली जो है कौन सी विमान पहुची थी इस्राइल की पहुची थी और सथिया आरप ने इसकी permission दे दी ती इसके बाद news photovert में इनके मिश में क्या है भार सरकार ने 1 सितंबर 2020 से चतरपती सिवाजी को भारत का प्रमुक सांखिकी विद निव्त किया है यह 1986 बैच के IS अधिकारी है सांखिकी और कारिकम कार्यवन मंतालने सचीव के रूप में कारेभार अब यह समालेंगे तो में चीज क्या है आपको कमेंट सेक्शन में लिखके बताना है कि सांखिकी विद यह सांखिकी विद जो है क्या है इसके विशे में जितनी भी डिटेल आप जान सकते हो वो नीचे आपको कमेंट सेक्शन में लिखके बताना है इसके बाद अगला जो है राज श्रीवास्त पॉइंटर और रिपब्लिक आप कोर्षिया में मैं 1997 की आईयस अधिकारी है वर्तमान में टोक्यो में इस्थित भारती जो दूतावास है उसमें मिशन उप्र प्रमुक के रूप में कारेवर्थ है यहां से टोक्यो से इनका ट्रांसफर किया जा रहा है कहां पर रिपब्लिक पॉरशिया में और किस तरीके सो वह रहा है इंडिया क्या वह हो रहे हैं वहां पे राज Sivastwa कहां पे कॉर्शिया में हो रहा है इसके बाद अगले जो है सेगमेंटम आप हमारा आता है वन लाइनर, वन लाइनर में आपको क्या करना है, फट अफट जो है कोश्चन के जवाब देना होता है, स्क्रीन के सामने आपके कोश्चन के समान है, एक बार रिविजन कर ले, रिविजन के काम आता है, सांखिकी और कारेवन मंत्राले, M.O.S.P.I.A. के सचीव के रूप में हिंदू, अंग्रेजी और किस भासा को जम्मू कश्मीर की आधिगारिक बासी के रूप में मंजूरी दिया है, इसके साथ उर्दू मिसिंग है, उर्दू, टाइम्स हायर एजुकेशन में, आक्सफोर्ड उनिर्सिटी को पहला स्थान मिला है, टी-हची में, वर्ड उनिर् बनें, अभी हमने डिसकस किया था, बाबु राओ, महात्रे, गोल्ड मेडल 2020 जीतने वाले, जो है, गोपा कुमार है, यह अवाइड का नाम था, जो हम मिस कर गये थे, जो यहां पर एक बार रिवाइज कर लेते हैं, इसके अलावा कें सरकार द्वारा किसको क्रोशिया गड राज में, भारत के अगले राजदूत के रूप में, राजकुमार श्रिवास्तवा को अभी हमने पड़ा हुआ है, इसके बाद हम अगले न्यूज की तरफ बढ़ेंगे, किसको Bureau of Civil Aviation Security, B-Cast की महानी देसक, B-Cast की ध्यान रखेगा, short word है, B-Cast की महानी देसक के रूप मे अत्रित्प्रबार दिया गया है, तो उसा पाडे जी को ये चीज दिया गया है, किस राज में भारत की पहली महिला एमुलेंज का जैसे ही नाम है, पहली महिला एमुलेंज ड्राइबर की आग को याद हमेशा होना चाहिए है, वीर लक्षमी और ये किस स्टेट की बात है, तमिल नाडू की नीचे कमेंट शिक्षन में लिखके बताईएगा तमिल नाडू के मुख्यमंत्री का क्या नाम है किसकी टीम ने All India Management Association AIMA चालक के बिजनस सिमुलेशन गेमराश्टी परबंदन केल 2020 जीता हुआ है तो ये NTPC वैलियूर ने जीता है किसने जीता है NTPC वैलिय अपने नाम किया है और 40वा Annual World Open Online Chess Tournament P.N.N.N. ने किया है P.N.N. के भी समें एक बात यही है 9 में से 7.5 जो है वो किया था इन्होंने स्कोर किया था और 6 जीता था 3 रहा रहा था ये इनका स्टेटस रहा हुआ है किस हवाई अड़े को उर्जा प्रबंदन में उतकिस्टा के लिए 20 राश्टी पुरस्कारों में से National Energy Leader और Excellence Energy Efficient Unit पुरस्कार प्रदान किया गया है तो हैदराबाद का जो अंतरास्टी एएरपोर्ट हवाई अड़े का अंतरास्टी हवाई अड़े का इसके बाद हमारा अगला सेक्षन आता है जिसको हम MCQ का नाम देते हैं हम इसमें discuss करने वाले question केंद्री सरकार ने कश्मीरी, डोगरी, हिंदी, अंग्रेजी, हिंदी, अंग्रेजी यहां पर missing है क्या आपका एक उर्दू क्या missing है उर्दू किस भासा को किस भासा मतलब उर्दू भासा को option है आपका उर्दू या आपका correct option हो जाएगा इसके अगले कोशन की बात करते हैं सांखिकी और कारेक्रम कारेवन मंत्राला M.O.S.P.I. के सच्चिव के रूप में किसे निक्त किया गया है छत्रपती सिवा जी को किया गया है जो कि option number one में है इसके बाद अगले कोशन की तरफ move करते हैं किस देश ने UAE तक पहुचने के लिए सब 203 rifle जो की AK-47 का upgraded version है भारत और रूस के बीच में ये जगे बरना है भारत और रूस के बीच में बेसिकली ये रसिया आपका option number second में दिया हुआ है इसके बाद अगला कोशन है बाबु राओ मात्रे gold middle 2020 जीतने वाले गोपा कुमार है option में कहा है ये option में हमारे यहाँ पे fourth मे S. Gopakumar को ये मिला है वस्तुकला के लिए मिला हुआ है इनको ये word उसके बाद किसको Bureau of Civil Aviation Security B.Cast की महानी देसक बीकास नाम याद रखेगा इसके महानी देसक के रूप में किसको किसको appoint किया गया है उसा पाड़े का नाम यहाँ पे आता है क्या नाम आता है उसा पाड़े कि पहली महिला ambulance driver के रूप में Tamil Nadu कितना असान सा है Tamil Nadu अब तक तो जुबान पर याद हो गया होगा मुझे तो ये तक याद हो गया कि 125 करोड 500 ambulance दिये हुए है और comment section में लिख के बताईएगा क्या Tamil Nadu के मुख्यमंत्रे का नाम किसकी टीम ने All India Management Association IAMA स्वारी AIMA चाड़क क ये business simulation game रास्टी परबंदन केल 2020 जीता हुआ है तो ये NTPC value ने यहाँ पे नाम नहीं दिया हुआ है value का ये NTPC value ने जीती है NTPC limited कहां की value वाली उसके बाद अगला question है कौन सा देश पाकिस्तान के साथ no arms supply करने वाला ये फिर से अगेन रशिया का नाम है यहाँ पे आता है और ये option number second में है राजना सिंग ने तीन दिन का दौरा किया AK47 का upgraded version भारत में भी निमाल की बात कर ली no arms deal साइन हो गया सब कुछ हो गया किस ने प्रतिश्चित 48 वा एन्वल वर्ड ओपेन ऑनलाइन चेस्ट टूनामेंट अपने नाम कर लिया पी इंगियन का नाम यहाँ प पुरसकार दिया गया है यह हमारी हैदराबाद की इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां कि है हैदराबाद वाली इंटरनेशनल एयरपोर्ट को यह खिताब दिया गया है इसके बाद अगला कोशन है के सरकार द्वारा किसको क्रोशिया गडराज में भारत के अगले राजदूत क के रूप में निफ्ट किया गया है यह हमारे राजकुमार सिवास्तवा यह 86 बैच के आये सदिकारी है कोडशिया के राजदूद बने हुए है और यह रहा आज का हमारा करेंट अफेर का शो और उमीद करता हूं कि आज का करेंट अफेर आपको पशंद आया हो अगर आपको क